चतुद्विदा भजन्तिमाम शुकृतिनार्जु। अगर भगवान का पस कोई जाता है, जो भगवान हम बहुत गरीब है, यह बहुत दुखी है, हमको तरह शुकी कीजिए, हमको तरह धन देजिए। उसको पुर्णवान का आज़ता है। भयकि जो भगवान से कुछ मांगता नहीं, केवल भगवान की सेवा करने के लिये तरिया। उसका नाव है सुद्ध मुपन थे जासा फिर्णवान में हो। फिर्णवान में गोपि लोश, बंद महराच, यछ drisada, आम आए केबल देख रहा है, उनकी जो बच्चा है, वो ठीक से खाया, ठीक से स्वया, शुती है किने, भगवान से कोई मानता है, नंद महाराज भी हो, गोपी लग भी हो, भगवान किस तरसे शुती है, ये सुद्ध भक्त का, प्लैट का, तो ये जो आशक्ति भगवत से जा ये भगवान किसे वा किस्तर से आगे भरती है, ये भगवान खुल भता है, मैयासक्त मनार प्राथ्थ जोगं जुन्न, एक जोग, इसका नाम है भक्ति जोग, वो भक्ति जोग का अर्थ क्या होता है, ना भगवान में आशक्ति भड़ाज, इसका नाम भक्ति, आशक्ति हम किसी का आशक्ति आए धन में है, किसी का आए दुनिया में है, किसी का अपना देश में है, किसी का अपना समाज में है, और किसी का कुछ है नहीं तो कंसता में एक कुट्टा में उसका आशक्ति है, एक डिल्ली में उसका आशक्ति है. आस्त्य जरू। कोई भी ब्यक्ति ऐसी नहीं है, जिसकी आस्त्य आस्त्य जरू है। तकि वो आस्त्य फिरा करके, जब भगमान में आप लगाएगा, उसमें आपको जीवन संपूर। इसलिए भगमान करते है, मय्यास्त्य मना, बन कैसी बना नचाहिए, जे भगमान में आस्त्य कोब बना, मय्यास्त्य मना प्रक्त जोगम्, एक जोग, जोगम्य जुन्यत्य म्त आस्रया। और भगवान का अष्र यह स Parliament कहीए, सम्पूर्न हो सकता है. फिदाउट टेकिंझ सेट है, भगवान का बिना अष्र यह मेंना है, कीसि भगवद्वथभक्थी भगवान, यह तो यह भग्थी शेही मनुम हो सकता है. पीछी दिये, बद आस्र, भगवान का आस्र पहले लेने चाहिए। और भगवान का आस्र लेने के पहले, बद भक्त्या पुजाब भधिका बगवत भक्त जये, उनका आस्र जेना चाहिए। यह जो आस्र किस तरह से बढ़ती है, यह रूपकष्वा में बिचा किया है, कि आदो सद्ध्या ततो शादु संगुति, पहले सद्धा, जैसा आप लोग सुन रहे हैं भगवान का भुषण, यह सुन्ते सुन्ते सद्धा होती है, जो आप मैं भी भगवान का पत्त्या है, य यह जो process है, सरनं केप ठनं विश्म, स्मर्नं पाद असे व疫. यह शुरू है, सद्धा, इसका नाम है सद्धा, आदू सद्धा, क्याले सद्धा, जिसका सुध्धा है ने, वो आगे क्मेगे से. सादु सद्या तक शादु संगष. जदि स्धधा है तो सादु संगष कीजिए. यानि जो लोग भगवद भक्त्र है, उनको संगष कीजिए. तो आप लोग बिजनस करते हैं, share का business करते हैं, तो share business जो करने वाले हैं, stock exchange, उसका membership. इसी प्रकार जिदि आप भगवान को चाहते हैं, जो भगवान का जो भक्त है, उसका association में mix दिए, membership. आम लोग का क्या business है, भगवान भक्ती सब को सिखा रहा है, आपको ढूढ़ने नहीं पड़ेगा, इसलिए तो सारा दुनिया आम लोग घुम रहा है, तो कोई आय तो पाता भी नहीं, सुनता भी नहीं, नहीं तो पहले ये था, जो कहा भगवान भक्त है, ढूढ़ने पड़ क्यों भगवत भक्त होगा, आई ये जी आई, फिर बात है, ये business है, पकि कोणा चली है, जो नियम है, जो आदुर सत्या ततलु सादु सानु, सादु कोन है, सादु भगवत भक्त के आई वही सादु है, और सब सादु नहीं है, अचोर है सादु ये सास्र का सिध्धानत है ज़से भगवान भगवत गीता में पता है, अपीते शुदुराचारो भजते माम अनन्नभाद सादु रेव सामदु भगवतु सादु कोन है, जो भगवान का भगता है, भजते माम अनन्नभाद, और कुछ नहीं जानता है, कुछ नहीं छोड करकर कुछ नहीं जानता है, साद्व वह यी भवाळ्जम्नसादनी सा महहत्मा शुदुर्ल्यवदृ संब भग도न बता है कम साद्वाई गम महात्मा है वासुदेवसर्वमेति सा महात्मा हशुदुर्य। पम्यू, केरु भवाळ न किस्न कही जानते र सबकुष Mr. ऐसे महात्मा मिल्ला मुश्कीदा महात्मापनुस्त्वांग प्रार्थु गैवी प्रगिति घ्या आप्गितिदो یकिए महात्मा का लक्षण है केवल कृस्क्न बजटे भाश्यू तो शाधुस्क्न लता है अर्थ होता है जो महात्मा है, जो शाधू केबल भगवत भजन करते हैं, हरकोस नहीं जाते हैं ते साम सदत जुत्ताना, भजतान प्लिदी जुत्तान, अनन्न भाक्ति, अनन्न भक्ति का अर्थ होता है अनन विलासता सुन्नम, भग्वान से कुछ अदा कर लेंगे ये बात में, सुन्नम, अनन विलासता सुन्नम ज््यान कर्माञ अन भृत्वत्व, ज्ञान से कर्म से, ज् Template, ज्यान से चात्रे हैं, भगवान से एक हो जाएगे merge into the existence, तो ज्यान पंत्रा है, वो भी नहीं, और कर्म का पंत्रा है, तो हम सब को लोग में जाएगे, और आगे जाके हमारा खुछ शूप सम्रद्धी, कि ये ये दुनिया में हमारा को शूप सम्रद्धी बनेगे, वो भी नहीं, केवल भगवान किस तरह से शुपी होगे, भगवान क्या चाहते हैं, उसको एंग समाधन करें, ये विचार से जो है, वो भगवान पराने के ये, चाहते हैं, जो पहले तो सब्सक्राद चाहिए, और उसको बात, सादसन, सादसनटया तो मत अनथा नित्ति श्याथ, सादसनबwayा शादसन जैसि ये ज्दंदे ओप्षन जो हमाना पर शुपी सुंप आने की कोई आगे बहराएं या नाष, महाराज, हमां को आप सुप्षे बनाएं। वि सिस्वाने सि क्या, गुरु क्या शिकाघा था गा में है, वजय नत्किया इस तरह से भजन करने का, को शिखा, साद्व संग मर कठ्पल हो था भजय अनना तो जनम मर सादुसंक्या, जनम मर सुना, अब अब भजन क्या नहीं, भजनक्या सिखाने, वो सादुसंदी. वो आशोचेंट जैसे किसे, वो ही एक्जाम्पल. आप तो आक से इनमे जाईे, तो फिर बिजनेस कीजी, फिर लाव कीजीए. अब लाव नहीं हो, तो कि वो इस्ताफेश के नहीं जाने से क्या पहते है? तो शादुसंद, भास्तुरिक शादुसंद करने से, उचको खल होता है भजनक्या, और भजन्या पर सुरू करेगा अनर्थ निवित्यश्यात, जितना अनर्थ, अनर्थ क्या जो चीज हमको नहीं कोई जरूरत है, वो सब निवित्यश्यात, क्या अनर्थ को आर्थ होता है क्यो पाफ कार्ज है, वो निवित्यश्यात, जो भगवत्मजन करेख उसको पाफ कहा है? तो इसलिए है, उदान श्रुके से हम लोग, हमारा सिष्व लोग इतना है क्या चार चीप छोड़ दिया ह क्या चीत, अवईद स्त्री शंक, अपनी विभाईत स्त्री चोड़ करके, कोई स्त्री से संपत्नी है, यह महापाप है, यह तो भगवत्मजन करें, नहीं, चानक का पंडित, जो निती बाग को बताया है, उसमें कहा है, मात्रिवत्परदारेशू, पंडित कौन होता है? प पंडित, चानक का पंडित बताया है, यह पंडित की को कहा जाए, नहीं, मात्रिवत्परदारेशू, जो दुस्त्रे स्त्री को अपने स्त्री चोड़ करके, सब को मात्रिवत्, अपनी मा की समान देखता है, मात्रिवत्परदारेशू, परो द्रिवेशू, लोस्त्रबत, और दुष्रे का जो धन है उसको देखता है रस्ता का कूड़ा, छूता भी नहीं देशुआ। और आत्मप सर्वभूतेशु और अपने का समाँ, अपना सुख दुख जैसा है दुष्रे को भी समझता है, हमारा गला में चुरी देने से जैसा दुख होता है, उससे को गला चुरी क्या हो दे, उनको भी दुख है, यह जो समझता है, यह तीन चीज जो लाब किया है, महात्रिबत परदारेशु, परदन बेशु, लोष्रबत, आत्मप सर्वू, सापनिता, वह पनिता, तो अनर्था का है, यह जो जितना हम लोग सीखते हैं, दुखे का गला में चुरी देने के लिए, और दुखे का और अरत को पसेने के लिए, यह साब अनर्था है, यह अनर्था है, यह उनका पाइचाना है, जो बास्तिवे वह भगवद भजन कर रहा है, यह theoretical नहीं है, practical, यह सब गुन उसमें आगर आजा है, तो मालू होता है, जो भगवद भजन कर रहा है, आदुशद्या ततो भजनक्या अथा अनर्था निवित्ष्या, यह अनर्था नि निवर्त हो जाने से फिर उनके आशक्ति, तथाशक्ति, रूची, अब भगवाद खुब ही बता है, बगवद गीता में, कि जेशाम अंतगतंग पापं जनानां कुन्य कर्मान ते दन्धमह निन्मक्त भजन ते मांग दिवक्तता, बगवद भजन कों कर सकता है, जेशाम, जेशाम अंतगतंग पापं, जिसका पाप बिलकूर नश्कूर, जेशाम अंतगतंग पापं, जनानां पुन्य कर्मान, येवल पुन्य कार्ज करते हैं, इस कार्ज बेक्ति हैं, वो भगवद भजन. तो वो भी बड़ा मुश्किल नहीं है, जदी बास्तिवे, हम भगवद भजन करने को चाता, भगवान काते है, सर्वधन्मान परित्यमामिकं सरनंग प्रज अंतां सर्वपापेभ्वा मक्षत, जेदी बास्ति में कोई भगवद भजन करता है, उसको पाप्षू भी नहीं है, जे शास्ति भक्ति भगवत अकुंचना, सर्वई गुनाइतत्य समा सते शुरा, यह सब भुचा है, तो भगवान में आशक्ति भरने की यह, भगवान जेसे बताते हैं, भगवत इतापे, उसको पारंद कीजी, तो आस्ते-ास्ते आशक्ति हो जाएगे, और आशक्ति होने से भगवत प्रेम, आशक्ति किसे हो जेसे, कोई लड़का है, लड़ चैतन्य महमगः भिषय, प्रेमा पमार्थ महा, धर्मार तकाम्वक्षने, भगवत प्रेम, that is the first class, religious system. जबेपुंशांग, परो धर्म, यतो भक्ति, अभ। और्म, संप्रदापां, इसको भगवत प्रेम भर रहा है, that is the first class. सब्भाइपुंसांद परो, परो, परो means, फूतरिष्टा, ऐ पूतरिष्टा, आ राणसेलन चाह, अप्राकित, प्राकित, भगवत्वत्ते वो फुट्ड़ जा सकता है, काकि अप्राकित भगवत्भक्तु जा, पूतरिवाला देओ, सब्भवत्त्रिष्ट प्रॉत्त परो वोई धर्म के जाजन कीजिए, जिसके जर्या से भगोध भक्ति लाएं। ये सर्शाक्त के विचार है, और भगवान तो बता रहे हैं, एक-एक सब्दों, अगर विचार करके जर्वन करेंगे, और उसको तज्जुशना और उसको जीवन में बास्तरी अपनाएगे, तो आस् बात है, जो सद्धा, जो इस जीवन में, जिस आम लोग पुचार करते हैं, तो बहुत भक्ति लाव करना इत्मा जीवन का उद्देशा है, इसमें जिसका सद्धा है, वो आगे बसकता है, इसलिए इसका नाम है, जो मदास्वा, पहली आस्रे भगवान, भगवान कहते है, स जो बगवान, इतना दिन तो आपको आम भुला था, अब आपका चरन में मैं आस्रे ले रहा हूं, आप कुपा करके, आँका आस्रे जीवन के लिए, तो बगवान का आस्रे जेने के लिए, तो दौर की इधर आते है, जो सद्धार्मान पृत्त जिमामितम सान, तो आदमी भी देताने, भगवान का बाद सुनताने, तो भगवान रे चरिप्यात करने लिए, मैयासक्तमनाक्ता आत्म जोग विन्यन्मत आस्रे बगवान का आस्रे लेके, की जोग, बक्ति-जोग-जोग, प्रैक्टिस करें जीवन में, जाला है, उसके लिए भगवान की आस्रे करें सिवे, जाला है, एला है बिएında में जोगवान के लिए सार्व करने लेक fortress ओशने लिएा कई han?".